अस्सलाम दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं Eid Special बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी बनने वाली शाही नवाबी सेवई, जो बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी फ्रेंड्स मैं आपको। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, क्योंकि वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ले ली है 400 ग्राम बारीक वाली जो सेवई आती है ना, तो वो वाली मैंने यहाँ पर सेवई ले ली है। आप चाहे तो डार्क वाली ब्राउन जो आती है ना वो भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर हल्की सी ब्राउन वाली सेवई ले ली है। तो इसको क्या करेंगे, हम हाथों से सबसे पहले अच्छे से इस तरह से चूर लेंगे, बारीक कर लेंगे सारी सेवई को। तो देखिए अच्छे से इस तरह से सेवई को बारीक करना है। यहाँ पर मैंने सारी सेवई को अच्छे से बारीक कर लिया है। तो चलिए इसको पकाएंगे हम। तो इसको पकाने के लिए देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम चाशनी बनाकर रेडी करेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर सॉस पैन में डेढ़ गिलास पानी डाल लिया है, जिसमें मैं डालूंगी एक कप शक्कर। अब फ्लेम को ऑन कर लिया है मैंने, इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पर थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ केसर के धागे, जो डालना बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, चाशनी को हमने कोई एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनाना है, सिर्फ ये शक्कर अच्छे से घुल जाए और तकरीबन इसको हम पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तब यह गाढ़ी होना शुरू हो जाएगी ना हल्की सी, बस उतना ही हमें पकाना है, सिर्फ ये हल्की सी गाढ़ी होनी चाहिए। तो देखिए इसमें मैंने डाल लिया है आधा चम्मच ऑरेंज फूड कलर डाल लिया है। क्यों, जैसे कि मैंने आपको बताया था केसर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप केसर नहीं डालते हैं तो यहाँ पर आप फूड कलर डाल सकते हैं। तो देखिए इसको मैं पकने दूंगी मीडियम फ्लेम पर अच्छे से। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच से भी कम इलायची पाउडर, तो इससे फ्लेवर अच्छा आएगा फ्रेंड्स। अगर आपको कोई और फ्लेवर पसंद है तो आप डाल सकते हैं, जैसे रोज़ वाटर डाल सकते हैं इसमें। तो देखिए तकरीबन मैंने इसको पका लिया है शक्कर घोलने के बाद पाँच मिनट तक। तो ये हल्की हल्की सी देखिए चिपचिपी हो गई है। अब फ्लेम को बंद कर लेंगे, इसको साइड में रख लेंगे, ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी। अब हम दूसरी तैयारी करेंगे इसकी। तो देखिए नेक्स्ट मैंने यहाँ पर गैस पर एक पैन रख लिया है, जिसमें मैं डाल लूँगी तीन चम्मच घी। तो देखिए फ्रेंड्स, तीन चम्मच घी डालने के बाद यहाँ पर हमने जो सेवई को बारीक कर कर रख लिया था ना, वो सारी सेवई हमने इसमें डाल लेना है। तो यहाँ पर सेवई को हमने अच्छे से फ्राई करना है फ्रेंड्स। तो देखिए सारी सेवई डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करते हुए हम इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेवई को फ्राई करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, लगातार हमने इसको चलाते हुए फ्राई करना है। अगर यहाँ पर हम इसको छोड़ देंगे तो ये जल्दी से जल जाएगी सेवई। तो इसके लिए हमने इसको देखिए इस तरह से लगातार चलाते हुए पका फ्राई कर लेना है। तो देखिए ये हल्की सी ब्राउन हो गई है। अब इसको हम थोड़ी सी और ब्राउन करेंगे मीडियम फ्लेम पर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सेवई हमारी अच्छे से ब्राउन हो गई है। तो जैसे कि मैंने चाशनी में ऑरेंज फूड कलर डालना है ना फ्रेंड्स, तो आप क्या कर सकते हैं, चाशनी में अगर आप फूड कलर नहीं डाल रहे हैं तो यहाँ पर जब हम सेवई को फ्राई कर रहे हैं ना, तब आप डाल सकते हैं फूड कलर। तो देखिए फ्लेम को बिल्कुल लो कर लिया है मैंने। अब जो चाशनी हमने बना कर रख ली है ना, वो थोड़ी थोड़ी सी हम इसमें डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। तो थोड़ी थोड़ी सी डाल रही हूँ फ्रेंड्स मैं। उसके बाद इसको हम देखिए इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। तो ये फ़ौरन ही जो सेवई है ना, चाशनी को ऑब्जर्व कर लेगी। तो देखिए थोड़ी थोड़ी सी मैंने इसमें चाशनी डाल रही हूँ और इसको मिक्स कर रही हूँ। और फ्रेंड्स मैं थोड़ी सी चाशनी को बचा कर रही रख रही हूँ, क्योंकि मैं इसको बाद में इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो मैं इसको पहले ही बहुत ज़्यादा मीठा नहीं कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है यहाँ पर।
तो देखिए अच्छे से फ्लेम को मैंने बंद कर लिया है और यहाँ पर जब ये ठंडी हो जाएगी ना तो ये अच्छे से खुली खुली हो जाएगी तो मैं इसको ढक कर रख दूँगी। तब तक हम क्या करेंगे, हमारी जो फिरनी बोल सकते हैं आप, इसको रबड़ी बोल सकते हैं, मज़ेदार सी हम बना कर रेडी करेंगे। तो इसको, इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर गैस पर सॉस पैन में एक लीटर दूध रख लिया है, इसको हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो देखिए दूध जब तक गर्म होता है, यहाँ पर मैंने एक बॉल ले लिया है जिसमें मैं डाल लूँगी दो चम्मच चावल का आटा। तो देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर मैं चावल का आटा डाल रही हूँ जिससे कि हमारी खीर में एक चावल का भी फ्लेवर आएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगेगा। साथ ही साथ मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर। अगर आप चावल का आटा नहीं डालना चाहते हैं फ्रेंड्स तो सिर्फ आप कस्टर्ड पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर दोनों डाल रही हूँ जिससे कस्टर्ड का भी फ्लेवर आएगा और फिरने का, चावल का भी फ्लेवर आएगा। तो देखिए अच्छे से मैंने थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका अच्छा सा घोल बना लिया है बिना लम्स के। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दूध में भी अच्छे से उबाल आ गया है तो फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो हम बना रहे हैं ना, रबड़ी बोल सकते हैं या फिरनी बोल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनकर रेडी होती है फ्रेंड्स इस तरह से बनाने से। तो देखिए यहाँ पर इसको हमने जो घोल बना लिया है ना, वो घोल हम क्या करेंगे, एक हाथ से चलाते हुए दूसरे हाथ से हम ये सारा इसमें डाल लेंगे। तो फ्लेम को लो रखना है फ्रेंड्स यहाँ पर इस समय। तो देखिए सारा घोल मैंने इसमें डाल लिया है, इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम पकने देंगे। उससे पहले देखिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच मलाई। ये डालना बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स, लेकिन इससे अच्छा सा टेस्ट आएगा, इसके लिए मैं डाल रही हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैंने आधा कप ले लिया है कंडेंस मिल्क। तो यहाँ पर मैं मिल्क मेड डाल रही हूँ फ्रेंड्स। अगर आप मिल्क मेड नहीं डालना चाहते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है मिल्क मेड और मलाई डालना, तो यहाँ पर आप शक्कर अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैं बता रही थी, सिर्फ चावल का आटा या फिर कस्टर्ड पाउडर आप डाल सकते हैं और सिर्फ शक्कर डालकर इसको पका सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर मलाई और मिल्क मेड डाल लिया है, तो शक्कर अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैंने मिल्क मेड अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लिया है और इसको देखिए ये अच्छे से गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये अच्छे से कोट हो गया है चम्मच पर, तो इस तरह से होना चाहिए, क्योंकि ये जब थोड़ा सा ठंडा होगा ना, हल्का सा गर्म होना चाहिए जब हम इसको फिल करेंगे। तो देखिए ये अच्छे से पक गया है, तो इसका फ्लेम को बंद कर लेंगे और इसको हल्का सा ठंडा होने के लिए रख दूंगी। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो सेवई हमने रख ली थी ना, आप देख सकते हैं अच्छे से खुली खुली हो गई है इस तरह से। तो चलिए अब हम इसका असेंबल करेंगे। तो देखिए इसको जमाने के लिए मैंने यहाँ पर इस तरह का एक ग्लास का बोल ले लिया है। आप किसी भी इसमें प्लेट में आप इसको जमा सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए सबसे पहले मैं इसमें सेवई डाल लूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसको एक लेयर में बना रही हूँ, तो मैं सेवई की दो लेयर डाल रही हूँ। तो इसके लिए देखिए मैंने सबसे पहले थोड़ी सी सेवई इस पर डाल ली है और इसको हम क्या करेंगे, कोई भी एक कटोरी से या ग्लास से इस तरह से इसको हम प्रेस कर लेंगे अच्छे से। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने सेवई को अच्छे से प्रेस कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, जो चाशनी हमने रख ली थी ना, वो चाशनी हम इसके ऊपर से डाल लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सबसे पहले थोड़ी सी चाशनी इसके ऊपर से डाल ली है। अब देखिए, अब जो, जो हमने यहाँ पर फिरनी रबड़ी बना ली थी ना, बहुत ही मज़ेदार सी क्रीमी, वो हम इसके ऊपर से डाल लेंगे। तो ये भी अच्छे से हल्की सी गर्म होनी चाहिए फ्रेंड्स, एकदम बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होनी चाहिए ना बहुत ज़्यादा ठंडी, हल्की सी गर्म होनी चाहिए ये, तो वो हम इसके ऊपर से डाल लेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपके साथ बहुत ही आसान और मज़ेदार सी रेसिपी।
शेयर करती रहूँगी फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने यहाँ पर ऊपर से अच्छे से सारी डाल ली है रबड़ी हमारी। अब देखिए इसके ऊपर डालूँगी मैं यहाँ पर थोड़े से काजू बादाम और पिस्ते का पाउडर है मेरे पास, तो वो डालूँगी मैं इसके ऊपर से। तो ये डालना बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने थोड़ा सा इसके ऊपर से डाल लिया है। अब हम फिर से इसके ऊपर से सेवई डाल लेंगे। तो देखिए सेवई भी हम पूरा ऊपर से कवर कर लेंगे अच्छे से। तो देखिए सेवई को हम हाथ से भी डाल लेंगे अच्छे से, हाथ से तो ये आराम से अच्छे से डल जाएगी। तो देखिए सारी सेवई को हमने अच्छे से पूरा ऊपर से डाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारी सेवई को अच्छे से डाल लिया है। अब हम इसको हाथ से ही हल्का हल्का सा प्रेस कर लेंगे ऊपर से। तो देखिए अच्छे से मैंने इसको प्रेस कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, सेवई के ऊपर फिर से हमने जो चाशनी रख ली है ना, वो फिर से थोड़ी सी चाशनी अच्छे से इसके ऊपर से डाल लेंगे। तो इससे क्या होगा फ्रेंड्स, हमारे जो सेवई है ना वो बिल्कुल भी फीकी नहीं लगेगी और ये बहुत ही ज़्यादा मज़े की लगेगी फ्रेंड्स। खाली सेवई भी आप खाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिए चाशनी डालने के बाद ऊपर से फिर से मैं थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स का पाउडर डाल रही हूँ। आप यहाँ पर कटे हुए काजू बादाम पिस्ता भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। मैं डालने वाली हूँ पिस्ता बादाम इसमें, लेकिन बाद में डालूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से इस पर पूरा ड्राई फ्रूट्स का थोड़ा थोड़ा सा पाउडर डाल लिया है। अब मैं इसको रख लूँगी सेट होने के लिए तकरीबन तीन से चार घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम है ना तो आप दूसरे दिन के लिए बना रहे हैं तो रात भर के लिए रख सकते हैं फ्रेंड्स इसको, तो दूसरे दिन के लिए बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। तो मैं इसको रख रही हूँ तीन से चार घंटे के लिए। तो देखिए मेरे पास जो सेवई बच गई थी, जो रबड़ी बच गई थी ना, मैं उसको इस तरह के छोटे छोटे ग्लासेस है मेरे पास, उसमें भी मैं इसको सेट कर रही हूँ। तो देखिए इसमें भी अच्छे से आराम से सेट हो जाएगी। तो देखिए सबसे पहले मैंने सेवई डाली है, फिर थोड़ी सी चाशनी डाली है इसमें ग्लास में, फिर थोड़ी सी जो हमारी रबड़ी है वो भी डाल लेंगे और ऊपर से थोड़ी सी सेवई डाल लेंगे और फिर से इसके ऊपर से थोड़ी सी चाशनी डाल लूँगी। और यहाँ पर मैं इस ग्लासेस के ऊपर फ्रेंड्स थोड़ी सी टूटी फ्रूटी रख रही हूँ। आप अपनी पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट्स रख सकते हैं। अब इसको भी मैं सेट होने के लिए रख दूँगी फ्रिज में उसके साथ ही, तो ये दोनों भी अच्छे से सेट हो जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर तीन से चार घंटे हो गए हैं, हमारे नवाबी सेवई बहुत ही अच्छे से सेट होकर रेडी है। तो अब मैं क्या करूँगी, इसके ऊपर से थोड़े से कटे हुए बादाम और थोड़े से कटे हुए पिस्ते डाल लूँगी, जो बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स। अपनी पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, चाहे तो आप सिर्फ इसमें काजू डाल सकते हैं, सिर्फ बादाम डाल सकते हैं या सिर्फ पिस्ता डाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अब हम इसको कट कर लेंगे इस तरह से। तो ये फ्रेंड्स आप एक बार ईद पर ना ये ये डेजर्ट बनाना तो बनता है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा मज़े का बना था फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनता है। तो आप एक बार से ज़रूर ट्राई कीजिए जब भी आपके पास कोई अगर फ़ंक्शन हो या कोई मेहमान आने वाले हैं तो ये डेज़र्ट को आप ज़रूर से बनाइए। ईद पर भी आप इसको बनाइए फ्रेंड्स। तो अगर आप जब भी बनाते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर से बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसको निकाल लिया है और इतनी ज़्यादा मज़े की रेसिपी है फ्रेंड्स, ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी थी ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमने ग्लासेस में सेट कर लिए थे ना, वो भी अच्छे से सेट हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है ना तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।